हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे J I B versus T R A, यानी कि jinnah brescia vs trentino aquila के बीच जो मैच खेला जाना है, हम इनके बारे में बात करने वाले हैं। कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि आपके टीम में रहने चाहिए और आपके लिए अच्छा कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इनके स्टेट्स देख लेते हैं। तो देखिए jinnah brescia की टीम जो है इस सीरीज में अभी तक पाँच मैचेस खेल चुके हैं। पाँच में से जो है तीन मैचेस जीते हैं, दो मैचेस हारे। इनके तरफ से देखिए एक गेम चेंजर पिक रहेगी आपके लिए शहबाज मसूद। पहले बल्लेबाजी आते हैं तो बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए शहबाज मसूद। आपको ओपनिंग आके अभी तक तो इन्होंने मतलब कि तेज़ तरह शुरुआत की है, बट बड़ी पारी नहीं खेल पाए हैं। शहबाज मसूद अगर पहले बल्लेबाजी आती है सेकेंड इनिंग्स में भी आप ट्राई कर सकते हैं, बट सामने वाली टीम कितने रन बनाएगी ये थोड़ा सा वो रहेगा। इस कारण से जो फर्स्ट इनिंग्स में जो है पहले बल्लेबाजी आए तो शहबाज मसूद आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी। बाकी असद तनवीर है जो कि इनके साथ ओपन कर रहे हैं और एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, और पिछला सीजन इनका इनसे भी बेहतरीन गया था सिर्फ बल्लेबाजी से। इस सीजन तो गेंदबाजी कर रहे हैं तो ये और भी अच्छी बात है जो आपके लिए एक सीबीसी का अच्छा ऑप्शन रहेंगे। बट मैं आपको बता दूं ये सारे मैचेस में बॉलिंग नहीं करेंगे। अगर किसी का ओवर ख़राब होता है तभी ये बॉलिंग करेंगे, नहीं तो ये बॉलिंग नहीं करेंगे, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी पांच बॉलिंग ऑप्शन उपलब्ध है। जब भी किसी एक ओवर एक आधी ओवर किसी की ख़राब होती है तब ये पूरे दो ओवर कर लेते हैं या तो एक ओवर करते हैं, जब भी करते हैं डेथ में ओवर करने आ जाते हैं। मिर्ज़ा उमेर और विकेट कीपर बल्लेबाज है, आपको बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए क्योंकि इनका एडवांटेज रहेगा विकेट कीपिंग से भी और प्लस आपको नंबर तीन पे बल्लेबाजी रहे इंपॉर्टेंट रहेंगे। रिजवान तनवीर जो कि ये पहले बहुत ही हार्ड हिटर प्लेयर्स है, मुझे नहीं लगता कि इस मैच में इनकी इतनी ज़रूरत भी पड़ेगी क्योंकि इनका बल्लेबाजी वैसे भी नीचे है। वैसे मैंने इस मैच में इनको लिया था और इन्होंने चौबीस रन बना के इन्होंने अच्छा काम करके दिया था। बाकी हसनत अहमद जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में है, बट मैं आपको बता दूं ये आपके लिए एक गेम चेंजर वाला पिक है। कैसे? क्योंकि देखिए ये भी जो है ना गेंदबाजी करना जानते हैं, बट ये दो हज़ार इक्कीस में नौ मैचेस या दस मैचेस में कुछ इस प्रकार से गेंदबाजी किए थे। विकेट कीपिंग सेक्शन में एज ए बैटर कर रहे हैं, कभी ना कभी अगर एक आधी ओवर डाल ले तो हैरान नहीं होना है। बाकी थोड़े नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं बट हार्ड हिटर प्लेयर्स है। पहले बल्लेबाजी आती है तब आप एक आधी टीम में जीएल में ट्राई करेंगे। वसीम अहमद नंबर चार से छः पे बल्लेबाजी करेंगे, प्लस ये अभी न्यू बॉल से बॉलिंग करते हुए दिख रहे हैं, पहले एक ओवर डेथ में भी डाल रहे थे, इनको भी आप चाहे तो सीबीसी ट्राई कर सकते हैं। बाकी शहजाद महमूद है जो कि दो मैचेस खेले थे, मोहम्मद और मोहिर रिजवान है जो कि बहुत नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं, इन लोगों पे मैं ज़्यादा ध्यान दूंगा नहीं। गुलाम फरीद के एक आधी ओवर कट जाते हैं क्योंकि इनकी वही बात है कि एक आधी ओवर अगर इनके ख़राब हो गए, पहला ओवर में ही चौदह पंद्रह रन अगर पड़ गए तो हो सकता है कि इनके ओवर कट जाएंगे। तो गुलाम फरीद को आप अगर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, नहीं तो आप ड्रॉप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। रुखसार अहमद जिनका ये वाला जो है सीरीज अच्छा नहीं गया है, बट मैं आपको बता दूं खिलाड़ी शानदार है, आप इनको जीएल में बहुत ही कम सिलेक्शन है, सीबीसी ट्राई कर लेंगे, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर्स है और जब भी विकेट लेते हैं लगभग चार पाँच विकेट इस तरह से लेके जाते हैं। अभी तक इनको एक ही मैच में विकेट मिला है, लास्ट मैच में पूरे ओवर भी नहीं मिले। आई थिंक टीम के कैप्टन भी यही हैं, तो ध्यान रखिएगा। रुखसार अहमद का रिसेंट फॉर्म भी अच्छा था, बट यहाँ पे आके इन्होंने अच्छा नहीं किया है, बट खिलाड़ी से बल गेंदबाजी से शानदार है, ध्यान रखना है, लोग इनको नहीं ले रहे। हसन अली दो ही मैच खेले हैं, एक अच्छे प्लेयर्स है, ईसीएल वगैरह ईसीसी जैसे टूर्नामेंट इटली के तरफ से भी खेलते हैं, नेशनल प्लेयर है, अभी तक दो ही मैच खेले हैं, खेलते हैं तो बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए। सुखविंदर सिंह जो कि एक आधी ओवर डेथ में भी डाल रहे हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। इनके साथ सुखविंदर के साथ असद तनवीर या फिर गुलाम फरीद, ये दोनों डेथ में आपको गेंदबाजी देंगे। मिर्जा फरहान दो मैचेस खेले हैं, कुछ खास किए नहीं। जसविंदर सिंह पहले मैच खेले थे, कुछ नहीं किए, बाकी दो मैचेस में इन्होंने पाँच विकेट लिए हैं, मिडिल ओवर में गेंदबाजी कर रहे हैं और विकेट लेके जा रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी इनके जो है फुल स्टेट देखना चाहते हैं तो देख सकते हो, वैसे फुल स्टेट्स में और उतना ज़्यादा कुछ रहा नहीं, बट मैं आपको बता दूं फ़हीम नज़ीर अगर जब भी खेले आपके टीम में बिल्कुल होने चाहिए। शाहरुख नवाज अगर खेलते हैं तो आपके टीम में होने चाहिए। बाकी यहाँ से जो भी प्लेयर्स है इसी प्रकार से आप यहाँ पे इन लोगों के देख सकते हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहें सारे प्लेयर के स्टेट्स अवेलेबल है, जिस भी प्लेयर का देखना है आप देख सकते हैं। पुराने स्टेट्स पर रिसेंट फॉर्म सारा कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। फैसल शब्बीर एक ऐसे प्लेयर्स है बॉलिंग सेक्शन से, हो सकता है अगर खेल जाए तो ट्राई कर लेना है, अच्छे प्लेयर्स हैं। तो इस प्रकार से जिस भी प्लेयर का देखना है देख सकते हैं। बाकी इनके अगेंस्ट जो खेलेगी उस टीम के बारे में भी बात कर लेते हैं। इनके अगेंस्ट जो खेलेगी ट्रेंट ट्रेंटिनो एक वाला इसी दो हज़ार तेईस में चार मैचेस अभी तक, यानी कि इस सीरीज में चार मैचेस खेल चुके हैं। चार में से जो है इन्होंने दो मैचेस जीते हैं, दो मैचेस हारे हैं। बाकी आदिल अहमद है, इनके तरफ से ओपन कर रहे हैं, पहले मैच में टक पे आउट हुए थे, बाकी मैचेस में सोलह सोलह बीस रन किए हैं, तो ठीक ठाक खेले हैं, ट्राई कर सकते हैं। मिर्जा बेग पहले मैच में ओपन आने के बाद इनको खिलाया नहीं गया है। लवप्रीत सिंह, इन्होंने अच्छी खासी रन बनाए हैं लास्ट के तीन मैचेस में, चौदह चौवालीस पच्चीस है। पहले बल्लेबाजी आए तो ध्यान देना है, सेकंड में आप ड्रॉप करना चाहते हैं कर सकते हैं। आशिक अवेश जो कि थर्ड मैच में विकेट कीपिंग भी कर रहे थे, बाकी ये भी खिलाड़ी अच्छे हैं। अगर इनके टीम से अगर कोई खिलाड़ी है जो रन स्कोर कर सकते हैं तो वो लवप्रीत रहेंगे और आशिक अवेश रहेंगे। ये दो प्लेयर्स आपको अच्छा काम करके दे सकते हैं। बाकी यहाँ से आपको आशिक अवेश जो है विकेट कीपिंग करते हैं तो एक अच्छे ऑप्शन बन जाएंगे, ध्यान रखिएगा। बाकी हसन ताहिर है जो कि दो मैचेस खेले हैं, पहले मैच में बल्लेबाजी मिले नहीं, लास्ट मैच में नंबर चार पे आए थे, मिडिल ओवर के ही गेंदबाज है बट उतना कुछ खास नहीं है। उस्मान अरशद उतना कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, बहुत नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं। जिस प्लेयर को आपको ट्राई करना है वो रहेंगे अली साकिब अरशद, जो कि नंबर छः सात पे बल्लेबाजी प्लस एक ओवर डेथ में गेंदबाजी दे रहे हैं। तीन मैचेस में एक एक ओवर गेंदबाजी दिए हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, पहले गेंदबाजी आती तो। गुरप्रीत सिंह देखिए फर्स्ट इनिंग्स में अगर वो खेलते हैं, पहली अगर इनको गेंदबाजी आती है पह तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं, ड्रॉप कर सकते हैं। बट सेकेंड इनिंग्स में यानी कि सेकेंड पारी में अगर इनकी गेंदबाजी आती है, सेकेंड इनिंग्स में अगर इनकी गेंदबाजी आती है, इस केस में आप इनको थोड़ा सा ट्राई कर सकते हैं। जीएल की एक अच्छी पिक हो सकती है, क्यों?
क्योंकि और देखिए अगर मान के चलिए सामने वाली टीम जो है इनके सामने वाली टीम साठ रन बनाती है, अब साठ रन तो सामने वाली टीम के लिए ईजिली चेस हो सकते हैं, क्योंकि असद तनवीर जैसे मिर्ज़ा मिर्ज़ा उमर जैसे प्लेयर्स हैं तो और मसूद जैसे प्लेयर तो ईजिली चेस कर सकते हैं। अगर मान के चलिए एक आधी विकेट अगर अर्ली गिरता है तो वो विकेट कौन लेगा? देखिए पहला तीसरा ओवर ये डाल रहे हैं, तो इस केस में ये लॉजिक बनता है तो एक आधी विकेट ये लेके चला जाए। तो ध्यान रखिएगा सेकेंड इनिंग्स में अगर गुरप्रीत सिंह की गेंदबाजी आ रही है तब इनको ट्राई करना। फर्स्ट इनिंग्स में आप ड्रॉप करके जा सकते हैं, क्योंकि फर्स्ट इनिंग्स में जो है डेथ ओवर के जो बॉलर है उनको लेना जरूरी है। कमरान हुसैन विकेट कीपर बल्लेबाज बहुत नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं। जवाद अहमद दो मैच फर्स्ट के खेले थे, चार विकेट लिए थे, अभी नहीं खेल रहे, खेलते तो ध्यान रखिएगा। चौधरी आदिल जो कि पहले मैच में मेरे प्रेडिक्शन थी, बहुत ही शानदार काम करके आ रहे हैं सारे मैचेस में, इन्होंने चार मैचेस में सात विकेट निकाले, इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी सदाकत अली है, डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं, लास्ट मैच में आठवां दसवां ओवर डाले जो कि इंपॉर्टेंट बनाते हैं, पहले गेंदबाजी आती है तो बिल्कुल आपको टीम में ट्राई करना चाहिए। बिलाल सईद एक ही मैच खेले हैं, कमर राजा के एक मैच खेले हैं, मोहम्मद अरसलान एक मैच खेले हैं, मोहम्मद अरसलान मिडिल ओवर के बल्लेबाज हैं, ये कभी-कभी आपको ओपनिंग भी कर लेते हैं। बाकी अवैस असगर है, दो मैचेस में, लास्ट के दो मैचेस में दो विकेट लिए हैं। पहले अगर गेंदबाजी आती है तो थोड़ा सा ट्राई कर सकते हैं, सेकेंड इनिंग्स में इग्नोर भी करके जा सकते हैं। बाकी इनके फुल स्टेट देख सकते हैं, जिस भी प्लेयर का देखना चाहे सारे प्लेयर के स्टेट्स यहाँ पे अवेलेबल है, उन सारे प्लेयर्स के स्टेट्स अवेलेबल है जो कि स्क्वाड में शामिल है, यानी कि फैंटेसी के अंदर शामिल है, उन सारे प्लेयर के स्टेट्स अवेलेबल है। इनमें से कुछ वैसे प्लेयर्स जो कि अभी तक नहीं खेले हैं, खेलते हैं, अतीब सलीम राजा डायरेक्टली आपके टीम में होने चाहिए, बहुत ही शानदार प्लेयर है। बाकी यहाँ पे और भी कुछ वैसे प्लेयर्स होंगे जिनको आप देख सकते हैं। यहाँ पे मारूफ खेल करा जाए है जो कि अच्छा किए हैं। बाकी अवैस असगर है यहाँ पे जो कि खेल ही रहे हैं। बाकी यहाँ पे जो भी प्लेयर है आप देख सकते हैं। बाकी अब हम चलते हैं अपनी डेमो टीम में, बाकी डिस्कस वहीं पे करेंगे। बाकी देखिए अभी के लिए मैं यहाँ पे विकेट कैचिंग सेक्शन से मोहम्मद उमेर को लिया हूँ क्योंकि ये और वन डाउन आ रहे हैं। हसनत अहमद नंबर चार पे आएंगे, बट इनका एक एडवांटेज क्या है कि ये थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं, बट अभी तक नहीं किए हैं, कभी ना कभी अगर कर ले तो हैरान नहीं हो रहना। इसलिए मेरी जो जानकारी है मैं आपको यहाँ पे बता दिया। वह यहाँ मैं यहाँ पे मोहम्मद उमेर के साथ गया हूँ क्योंकि ये विकेट कीपिंग कर रहा है, एडवांटेज रहेगा कैचिंग स्टंपिंग का, प्लस आपको वो देंगे और वन डाउन बल्लेबाजी। असद तनवीर को ले रहा हूँ मैं, ओपन आ रहे हैं। देखिए यहाँ पे आप ए अवैस को लेना चाहते हैं बिल्कुल ले सकते हैं, ये भी ओपन आएंगे। विकेट कीपिंग वैसे अगर ये जो है कमरान हुसैन ज़्यादातर करते हैं, कमरान हुसैन नहीं करेंगे तो अवेश भी कर सकते हैं। अगर इस केस में अगर अवेश करते हैं विकेट कीपर तब थोड़ा सा आप ट्राई कर सकते हैं। एस नवाज अगर खेलेंगे डायरेक्टली आपके टीम में होने चाहिए, बहुत ही शानदार प्लेयर्स है। एस ताहिर है, उतने कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। ए अहमद ओपनिंग आएंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक ठाक खेले अभी तक, ट्राई करना चाहते हैं कर सकते हैं। बाकी यहाँ से देखिए एक game changer pick S Masood है, पहले बल्लेबाजी आते हैं तो बिल्कुल मैं भी हो सकता है कि अपने टीम में ले लूँ, अभी के लिए मैं नहीं ले रहा हूँ। बाकी जो भी न्यू प्लेयर्स हैं उनके स्टेट्स मैंने बता दिए, आप जाके थोड़ा सा रिवर्स जाइए आपको सब कुछ मिल जाएगा। और थोड़े पीछे मैंने सारे स्टेट्स बता दिए। मैं यहाँ पे एक ही प्लेयर असद तनवीर के साथ गया हूँ जो कि थोड़ी बहुत बल्लेबाजी के साथ साथ तो बल्लेबाजी ओपनिंग के साथ साथ थोड़ी बहुत गेंदबाजी देंगे। बाकी देखिए यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, एफ नज़ीर जो कि अगर खेलते हैं आपके टीम में बिल्कुल होने चाहिए, ए सलीम राजा खेलते हैं तो आपके टीम में होने चाहिए। यहाँ से मैंने लवप्रीत सिंह को लिया हूँ क्योंकि ओपनिंग आते हुए इन्होंने ठीक ठाक खेले, प्लस इनका एडवांटेज है किसी ना किसी मैच में हो सकता है जिस प्रकार से गुरप्रीत सिंह की पिटाई हुई है, हो सकता है एक आधी ओवर लवप्रीत सिंह कर ले, इस कारण से मैं लवप्रीत को लेके जा रहा हूँ। बाकी यहाँ से वसीम अहमद नंबर चार से लेकर छः पर बल्लेबाजी करेंगे, प्लस आपको दो ओवर की गेंदबाजी कंफर्म देंगे, पहला तीसरा या फिर पहला ओवर या डेथ में एक ओवर दे सकते हैं। मिर्जा बेग पहले मैच में खेले थे, ओपनिंग किए थे, उसके बाद नहीं खेले हैं। बाकी यहाँ से जो है और उतने कुछ खास पिक नहीं है। जवाद अहमद खेलते हैं तो आपके टीम में होने चाहिए। बाकी यहाँ से और उतने कुछ खास पिक नहीं है, जो भी न्यू प्लेयर्स हैं उनके स्टेट्स मैंने बता दिए हैं, आप जाके देख लेंगे। बाकी अभी के लिए मैं वसीम अहमद को यहाँ से लिया हूँ। यहाँ से वो बॉलिंग सेक्शन से सदाकत अली, हसन अली खेलेंगे, डायरेक्टली हमारे टीम में रहेंगे। बाकी मैं यहाँ पे रुखसार को बैक कर रहा हूँ, नाइन परसेंट सिलेक्शन जी एल की मेरी सी बी सी भी रहने वाले हैं। अली साकिब अरशद जो कि लोअर ऑर्डर में बल्लेबाजी करेंगे नंबर छः सात या आठ पे, प्लस आपको दो ओवर की गेंदबाजी एक ओवर डेथ में देंगे। गुलाम फरीद आपको एक आधे ओवर डेथ में देंगे, एक ओवर मिडिल ओवर में देंगे, ठीक ठाक प्लेयर्स है। बाकी यहाँ से आप जी सिंह को लेना चाहते हैं तो मैं यही कहूँगा कि सेकेंड इनिंग्स में अगर इनकी गेंदबाजी है तो ट्राई कर लीजिएगा। एफ शब्बीर खेलेंगे तो हमारी टीम में रहेंगे, एम करजाई ट्राइबल रहेंगे खेलते हैं तो। सुखविंदर सिंह एक ओवर डेथ में, एक ओवर पावर प्ले के अंदर या बाद में देंगे, यानी कि एक ओवर डेथ में कंफर्म आने वाला है इनका। बाकी यहाँ से है जे सिंह, बिल्कुल ठीक ठाक प्लेयर है, बिल्कुल आपको भी ट्राई करने चाहिए। जसपिंदर सिंह लास्ट के दो मैचेस में अच्छे विकेट लेके गए हैं। चौधरी आदिल जो कि अभी तक चार मैचेस में सात विकेट निकाले हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी जो भी है यहाँ पे अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं सदाकत को कर रहा हूँ और अभी के लिए अपनी डेमो टीम कुछ इस प्रकार से बन रही है। अब डेमो टीम में बात कर ले अपनी सी बी सी, तो लोग इनको सी दे रहे हैं, मैं भी जाऊँगा, सेफ ही जाऊँगा। बाकी बीसी के लिए देखिए ये मैंने क्या सोच के बनाया है ये टीम की ये पहले इन लोगों की गेंदबाजी आ रही है। बाकी देखिए इन लोगों की गेंदबाजी आती है तो चेंजेस हो जाएंगे। हो सकता है कि मैं भी रिक्स ना लूँ, मैं यहाँ पर रुखसार को हो सकता है मैं रिक्स ना लूँ, क्योंकि जो टीमें हैं सिलेक्शन वाइज है, आपने कल देखा सिलेक्शन वाइज ही ज़्यादातर टीमें जा रही थी। बट मैं आपको बता दूँ रुखसार अहमद मेरे जीएल के सीबीसी रहने वाले हैं, क्योंकि ये जब भी विकेट लेते हैं चार से पाँच विकेट लेते हैं। हो सकता है मैं जय सिंह पर रिक्स ले लूँ, इनको बाहर कर दूँ, तो जो भी फाइनल टीमें होगी वो आएगी टेलीग्राम में। तो यहाँ पे अपनी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन जो रहेगा, यहाँ पे अपनी जो जा रही है यहाँ पे असद तनवीर के साथ जा रही है कैप्टनसी। वॉइस कैप्टनसी मैं अगर पहले गेंदबाजी आती है तो मैं एस सिंह के साथ जाऊँगा, क्योंकि ये एक ओवर गेंदबाजी दे रहे हैं डेथ में। या तो फिर आप डब्लू अहमद के साथ भी जा रहे हैं जो लोग कर रहे हैं। यहाँ पे अब आपके पास ऑप्शन है, अगर पहले इन लोगों की गेंदबाजी आ जाती है तो अली साकिब अरशद बन जाएंगे, या फिर सदाकत अली जो कि लास्ट मैच में आठवां और दसवां ओवर डाले थे। तो बीसी थोड़ा अपने हिसाब से आपको लेना रहेगा, ये आपका कॉल रहेगा। कैप्टनसी मैंने असद तनवीर को दी है अभी के लिए, बीसी मैंने एस सिंह को दी है। बाकी जो भी फाइनल टीम और अपडेट है वो आएगी टेलीग्राम में। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल। बाकी ये हमारा टेलीग्राम का ये है, आप मेरी टेलीग्राम है जहाँ पे आप आके जुड़ सकते हैं। तीन हज़ार लोग जुड़ चुके हैं, आप किस चीज़ का वेट कर रहे हैं, जल्दी से आ जाइए। और मैं आपको बता दूँ, अगर आपने Vission 11 अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो सबसे पहले Vission 11 डाउनलोड कर लेंगे। अगर आप हमारे कोड से आते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये का बोनस फर्स्ट टाइम अगर आप डाउनलोड कर रहे हैं तो पाँच सौ रुपये का बोनस मिलेगा। प्लस यहाँ पे कंपटीशन कम है, आप स्मॉल लीग की यहाँ पे टीमें आप आराम से जो है बना सकते हैं। आप हमारे कोड के साथ आके आप यहाँ पे आराम से ईजिली आप यहाँ पे विन कर सकते हैं। बाकी जो भी अगर कोई प्रॉब्लम होती है आप हमारे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं Vission 11 को लेके, वहाँ पे आपकी प्रॉब्लम ईजिली सॉल्व भी हो जाएगी। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.